हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एनालाइज करेंगे डिटेल में nifty 50 और बैंक निफ्टी को कि ये नेक्स्ट वीक किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। देखेंगे इस वीक मार्केट ने किस तरह से परफॉर्म किया है, सिनेरियो क्या निकल कर आया है, बुलिश का या फिर बेरिश का। मार्केट अगर मूव करता है अप साइड तो किस लेवल तक जा सकता है, यानी कि कौन सा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, और अगर मूव करता है डाउन साइड तो कौन सा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है। तो ये सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि मंडे को मार्केट किस तरह से परफॉर्म कर सकता है और क्या लेवल्स जो है देखने को मिल सकते हैं अप साइड के लिए और डाउन साइड के लिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बने रहिए, सारी चीज़ें learning पर्पज से डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, और जो मेरा टेलीग्राम चैनल अगर आप learning पर्पज से ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं और एनालाइज कर लेते हैं डिटेल में सबसे पहले बैंक निफ्टी को। तो वीकली टाइम फ्रेम पर अगर बैंक निफ्टी को देखें तो इस वीक की जो कैंडल बनी है वो बनी है यहाँ पर ग्रीन कैंडल और काफी अच्छी बुलिश कैंडल है। स्ट्रॉन्ग हमारे पास ये वाला एरिया था, यानी कि अगर बात करें तो 47,000 के आसपास का लेवल था जिसको ये ब्रेक कर चुका है यहाँ पर, और कैंडल भी क्लोज कर चुकी है। और कैंडल देखिए क्लोजिंग कहाँ पर मिली, 47,297 पर, यानी कि फाइनली 47,000 के ऊपर वीकली टाइम फ्रेम पर कैंडल क्लोज कर चुकी है। तो अभी का जो सिनेरियो बन रहा है फ्रेंड नेक्स्ट वीक के लिए वो काफ़ी ज़्यादा बुलिश का सिनेरियो बन रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये जो ट्रेंड आया था डाउन साइड के लिए इसका 60% यहाँ पर कवर कर चुका है। तो सिनेरियो यहाँ पर जो पूरी तरह से बन चुका है वो बन चुका है बुलिश का। अगर यहाँ पर डाउन आता है तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये जो कैंडल बनी है इस वीक की इसके लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यानी कि 46,000 से लेकर 45,500 राउंड नंबर ये हमारे लिए क्या काम करेगा, सपोर्ट का। अगर प्राइस डाउन आता भी है तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बायर्स स्ट्रॉन्ग है। अगर प्राइस डाउन आता है तो फिर से यहाँ पर 46,000 के आसपास से मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। और अगर 46,000 के नीचे अगर फिर से निकलना स्टार्ट करता है तो फिर से यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिल सकता है जो लेकर आ सकता है। देखिए यहाँ पर क्या है 50 EMA है और यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी है जहाँ पर मार्केट ने दो बार सपोर्ट लिया है, यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन। तो प्राइस अगर डाउन आता है 46,000 के नीचे अगर निकलता है तो यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन हमारे लिए वर्क करेगी और यहाँ पर 50 EMA work करेगा सपोर्ट का। ठीक है, अभी के लिए यानी कि जो नेक्स्ट वीक के लिए जो व्यू नजर आ रहा है फिलहाल यहाँ पर नजर आ रहा है अपसाइड के लिए। तो मार्केट अगर मूव करता है अपसाइड यानी कि जो कैंडल बनी अगर इसका हाई ब्रेक करना स्टार्ट करता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 48,000, यानी यहाँ पर जो बैंक निफ्टी ने जो हाई लगाया है 48,636 का, ये हमारा टारगेट होगा। अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 50,000 का राउंड नंबर भी देखने को मिल सकता है, यानी कि बैंक निफ्टी में हमें नया हाई देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट वीक किस तरह की कैंडल देखने को मिलती है। अब चलिए यहाँ पर अगर लेवल को कंफर्म करें तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे फिब रिट्रेसमेंट टूल। एक बार इसको रिमूव कर देती हूँ और यहाँ पर हम यूज़ करते हैं फिब रिट्रेसमेंट टूल, यानी कि लेटेस्ट मार्केट ने ये जो फॉल दिखाया था इस पर सबसे पहले यहाँ पर हाई और लो मार्क करते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया ये फिबोनाची और यहाँ पर लेटेस्ट मार्केट ने ये हाई लगाया था, ये हाई और यहाँ पर लेटेस्ट ये लो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 0.5 और 6 का जो एरिया था यहाँ पर गोल्डन रेशियो ये हमारा ब्रेक हो चुका है और कैंडल भी क्लोज कर चुकी है। तो सिनेरियो यहाँ पर क्या बन रहा है पूरी तरह से बुलिश का। अगर काफी अच्छा मूव करेगा बैंक निफ्टी तो हमें यहाँ पर नया हाई देखने को भी मिल सकता है। तो देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट वीक किस तरह की कैंडल देखने को मिलती है। अब चलते हैं पंद्रह मिनट सॉरी अभी हम चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पर और देखते हैं सैटरडे को यहाँ पर किस तरह की कैंडल देखने को मिली थी। एक सेकंड यहाँ पर चार्ट को थोड़ा सा सेट कर लेते हैं।
तो वन डे टाइम फ्रेम पर देखिए फ्राइडे सॉरी सैटरडे की जो कैंडल बनी वो काफ़ी छोटी कैंडल है, रेड कैंडल है। फिलहाल यहाँ पर देखिए सिनेरियो क्या बन रहा है अपसाइड के लिए। अगर प्राइस यहाँ पर डाउन आता है भी तो हो सकता है फोर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास सपोर्ट लेके फिर से मूव करे, क्योंकि प्राइस यहाँ पर क्या है, प्राइस यहाँ पर चेंज हो चुका है। प्राइस क्या है यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो ध्यान रखिएगा अगर मूवमेंट दिखाता है तो सब, सबसे पहले जो हर्डल बनेगा वो बनेगा फोर्टी एट थाउजेंड का राउंड नंबर और उसके बाद forty eight thousand five hundred का राउंड नंबर। तो ये दो टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर प्राइस एक्शन चेंज होता है, यानी कि मंडे की जो कैंडल होगी वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। अगर हाई ब्रेक करना स्टार्ट करता है तो एक अच्छा खासा मूवमेंट अपसाइड देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर हाई ब्रेक नहीं करता है तो हो सकता है प्राइस थोड़ा सा डाउन आए, डाउन आने के बाद फिर से सपोर्ट लेके फिर से मूव करें, यानी फोर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड और यहाँ पर फिफ्टी ई एम ए अगर प्राइस डाउन आता है तो इस एरिया से सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है और फिर से मूव कर सकता है अपसाइड के लिए। तो मंडे के लिए जो फिलहाल सिनेरियो जो व्यू नजर आ रहा है, देखिए दोनों साइड का हम प्लान कर सकते हैं। अगर हाई ब्रेक करेगा तो अच्छा खासा मूवमेंट अप साइड, और अगर मूव करेगा डाउन साइड तो देखिए डाउन साइड के लिए क्या होगा, थोड़ा सा रिस्की ट्रेड हमारे लिए बन सकता है। तो क्योंकि डाउन साइड के लिए क्या है, डाउन साइड हमारे पास फोर्टी सेवन थाउजेंड का राउंड नंबर स्ट्रॉन्ग लेवल है और डाउन साइड से यहाँ पर क्या है फिफ्टी ई एम ए भी है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है बायर्स काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो अगर मार्केट डाउन आता भी है तो बायर्स फिर से जो है ट्राई करेंगे तो प्राइस कहीं से भी सपोर्ट लेके मूव कर सकता है। तो ओवरऑल हम जो व्यू रखेंगे स्ट्रॉन्ग वो हम रखेंगे बुलिश का। ऐसा नहीं कि हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान नहीं करेंगे, डाउन साइड में कोई सिनेरियो दिखाई देगा तभी हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे मंडे को। फिलहाल जो व्यू नजर आ रहा है वो नजर आ रहा है यहाँ पर अप साइड के लिए। तो चलते हैं हम पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर और जो है मंडे के लिए लेवल्स मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर चार्ट को सेट करते हैं और इसको कर देते हैं रिमूव यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर लगातार मार्केट काफ़ी अच्छा मूव कर रहा है। यहाँ पर लगातार यहाँ पर काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा रहा है। तो क्या लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं, तो चलिए इसे लेवल्स मार्क करते हैं। तो सबसे पहले मार्क करेंगे यहाँ पर ये वाला high forty seven four hundred round number, और डाउन साइड से हमारे पास जो स्ट्रॉन्ग एरिया होगा वो हम लेकर चलेंगे फोर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास। और यहाँ पर अगर हम एग्जैक्टली मार्क करें तो forty forty six thousand nine hundred sixty six का लेवल, ये एरिया हमारे लिए क्या काम करेगा सपोर्ट का, क्योंकि देखिए मार्केट ने यहाँ से सपोर्ट लेके काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखाया, लगातार मार्केट ने मूव किया, तो ये हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग हर्डल होगा, यानी कि फोर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास का एरिया। तो प्राइस अगर यहाँ पर डाउन आता है तो ये हमारा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होगा। हो सकता है प्राइस डाउन आए, यहाँ से सपोर्ट लेने की कोशिश करे और फिर से मूव करे, लेकिन अगर फोर्टी सेवन थाउजेंड के नीचे निकलना स्टार्ट करेगा तब हमारा व्यू यहाँ पर चेंज होगा बेरिश के लिए। जब तक मार्केट फोर्टी सेवन थाउजेंड के ऊपर है हमारा व्यू यहाँ पर क्या रहेगा बुलिश का, ठीक है, इंट्राडे पर्पज से। तो ये हमारा, ये हमारे स्ट्रॉन्ग लेवल्स होंगे। बीच में जो हर्डल है चलिए मार्क कर लेते हैं यहाँ पर। तो बीच में यहाँ पर ये वाला हर्डल होगा forty seven one ninety round level, यानी कि टू हंड्रेड के आसपास का लेवल। तो प्राइस अगर यहाँ पर देखिए रेंज में यहाँ कहीं पर ओपन हो जाता है और डाउन आता है तो देखिए डाउन साइड के लिए रिस्क रहेगा, लेकिन फिर भी अगर आप ट्रेड प्लान करना चाहते हैं तो प्लान कर सकते हैं अपने रिस्क के अकॉर्डिंग। और जो फर्स्ट टारगेट होगा वो हम लेकर चल सकते हैं फोर्टी सेवन थाउजेंड का राउंड नंबर। तो ये टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है। अगर फोर्टी सेवन थाउजेंड के नीचे मार्केट निकलता है तो फिर नेक्स्ट जो मूवमेंट होगा तो फिर यहाँ पर काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिल सकता है जो लेकर जा सकता है। चलिए मार्क कर लेते हैं यहाँ पर ये forty six thousand eight hundred ट्वेंटी राउंड लेवल। तो ये हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक कर देता है तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर forty six seven hundred round number. तो ये कुछ लेवल्स होंगे डाउन साइड के लिए। यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, ये इजी रहेगा। ये टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं अगर मार्केट ने फॉल दिखाया। तो ये हमारे यहाँ पर फर्स्ट हर्डल होगा, स्ट्रॉन्ग हर्डल। अगर इसको ब्रेक करेगा तो 800 राउंड नंबर, और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 700 राउंड नंबर। तो ये दो टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। अब हम बात करें यहाँ पर अप साइड के लिए। अगर प्राइस यहाँ कहीं पर ओपन होने के बाद मूव करता है 400 के ऊपर अगर सस्टेन कर जाता है तो एक अच्छा खासा मूवमेंट अपसाइड भी देखने को मिल सकता है जो लेकर जा सकता है। चलिए मार्क कर लेते हैं यहाँ पर लेवल्स, एक सेकंड। तो जो टारगेट होगा वो हम लेकर चलेंगे यहाँ पर इस वाले लेवल के आसपास। यहाँ पर ये हमारा टारगेट होगा 47,600 राउंड नंबर। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा अपसाइड। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर हम लेकर चल सकते हैं forty seven eight hundred seventy round level। तो ये दो टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं बैंक निफ्टी में। चलिए मार्क कर लेते हैं यहाँ पर, एक सेकंड, यहाँ पर चलिए मार्क कर लेते हैं लेवल्स। ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा 600 अराउंड, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 870 अराउंड लेवल। अगर इसको ब्रेक करेगा तो देखिए नेक्स्ट फिर यहाँ पर हमारे पास क्या है, 48,000 का राउंड नंबर है। तो इसको हम ले लेते हैं फाइनली यहाँ पर 48,000 का राउंड नंबर। तो ये कुछ लेवल्स होंगे अपसाइड के लिए यहाँ पर ये। अब हम बात करें गैप अप या गैप डाउन की, तो देखिए फ्रेंड अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है सपोज 47,000 के आसपास, ठीक है, तो यहाँ पर 50 एम और 47,000 के आसपास अगर मार्केट टाइम स्पेंड करता है और सपोर्ट बनाता है तो फिर यहाँ पर हम अपसाइड का ट्रेड प्लान करेंगे और अच्छे खासा मूवमेंट अपसाइड भी देखने को मिल सकता है। तो फर्स्ट हर्डल यहाँ पर 200 राउंड नंबर और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 400 का राउंड नंबर भी अपसाइड देखने को मिल सकता है। अगर गैप अप ओपन हो जाता है सपोज यहाँ पर 500 और 600 के आसपास यहाँ कहीं पर ओपन होता है तो थोड़ा सा वेट करिए, प्राइस थोड़ा सा डाउन आए। डाउन आने के बाद 400 के आसपास से यहाँ, यानी कि यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस है अगर यहाँ से सपोर्ट लेता है और उसके बाद यहाँ से अगर मूवमेंट दिखाता है तब हम यहाँ पर ट्रेड प्लान कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो फर्स्ट कैंडल को जरूर देखिएगा, फर्स्ट कैंडल किस तरह की बनी है और किस लेवल पर बनी है, क्योंकि मार्केट को अगर देखें तो लगातार यहाँ से मूव कर रहा है। यहाँ पर जब मार्केट गैप अप ओपन हो तो थोड़ा सा वेट करिएगा, अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है तो हम यहाँ पर इस एरिया से फिर से बाइंग का सिनेरियो देख सकते हैं। तो ये था डिटेल एनालिसिस बैंक निफ्टी के लिए। अब देखते हैं बैंक निफ्टी किस तरह से परफॉर्म करता है मंडे को। चलिए अब देख लेते हैं nifty 50 को डिटेल में। तो वीकली टाइम फ्रेम पर अगर हम बात करें nifty 50 की, तो देखिए प्राइजेशन के साथ ये काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा रहा है और नया हाई भी यहाँ पर ये बना चुका है। तो काफ़ी अच्छा सिनेरियो दिखाई दे रहा है। अपसाइड लिए कोई भी यहाँ पर बेरिश का व्यू नजर नहीं आ रहा है। या फिर यहाँ पर देखिए हमें क्या यहाँ पर मिले बेरिश कैंडल, तब हम सिनेरियो देख सकते हैं बेरिश के लिए, या फिर यहाँ पर प्राइस एक्शन चेंज हो। तो अभी फिलहाल यहाँ पर कोई भी सिनेरियो नजर नहीं आ रहा है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग हमारे पास क्या एरिया बन चुका है, 22,000 राउंड नंबर, ये हमारे लिए स्ट्रॉन्ग एरिया होगा। अगर प्राइस 22,000 के नीचे सस्टेन करने लग जाता है तब हम यहाँ पर बेरिश का व्यू रख सकते हैं, लेकिन जब तक मार्केट 22,000 के ऊपर मूव कर रहा है हमारा कोई भी व्यू यहाँ पर बेरिश का नहीं है। काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा सकता है नेक्स्ट वीक भी हमारा nifty 50। तो नेक्स्ट जो टारगेट होगा वो हम लेकर चलेंगे एक छोटा सा हर्डल 500 और उसके बाद 800 का राउंड नंबर। तो ये दो टारगेट हमें नेक्स्ट वीक देखने को मिल सकते हैं। तो देखते हैं नेक्स्ट वीक यहाँ पर किस तरह की कैंडल देखने को मिलती है। तो फिलहाल जो सिनेरियो है वो पूरी तरह से यहाँ पर क्या है, बुलिश का है। अब चलते हैं वन डे टाइम फ्रेम पर, एक बार देख लेते हैं यहाँ पर।
एक सेकेंड, इसको सेट करते, इसको रिमूव करते हैं, चार्ट को सेट करते हैं। तो वन डे टाइम फ्रेम पर देखिए फ्रेंड, जो प्राइस एक्शन जो सिनेरियो बन रहा है वो बन रहा है फिलहाल अपसाइड के लिए, काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखाया। एक छोटी सी यहाँ पर रेड कैंडल देखने को मिली है। अगर इस रेड कैंडल का हाई ब्रेक नहीं करता है, अगर लो ब्रेक करना स्टार्ट करता है तो फिर से यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिल सकता है, जो लेकर आ सकता है twenty two thousand two hundred round number. ठीक है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। हो सकता है प्राइस डाउन आए 200 के आसपास से सपोर्ट लेके फिर से मूव करे। तो सिनेरियो फिलहाल यहाँ पर पूरी तरह से हम क्या लेकर चलेंगे, बुलिश का। लेकिन अगर 22,200 के नीचे अगर सस्टेन करने लग जाता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर हम लेकर चल सकते हैं 22,000 का राउंड नंबर, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 21,860 अराउंड लेवल। तो ये टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं अगर मार्केट 22,200 के नीचे सस्टेन करना स्टार्ट करता है। ठीक है, लेकिन जब तक मार्केट 22,200 के ऊपर है तब तक हमारा व्यू यहाँ पर क्या रहेगा, बुलिश का। और अगर निफ्टी मूव करता है तो 500 और 600 ये सारे के सारे टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। तो फिलहाल मंडे के लिए जो सिनेरियो है वो सिनेरियो है यहाँ पर बुलिश का। और जो रेड कैंडल बनी है सैटरडे को, अगर लो ब्रेक करेगा तो थोड़ा सा व्यू यहाँ पर हम चेंज कर सकते हैं इंट्राडे पर्पज से डाउन साइड के लिए। लेकिन अगर हाई ब्रेक करना स्टार्ट करेगा तो हम यहाँ पर अप साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो अब चलते हैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर और नए लेवल्स मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर चार्ट को सेट कर लेते हैं, इसको कर देते हैं रिमूव एक बार, तो थोड़ा चार्ट क्लियर हो जाएगा। तो पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर देखें तो यहाँ पर एक छोटी सी रेंज बनी है सैटरडे को। तो देखते हैं यहाँ पर इस रेंज को ब्रेक करेगा अपसाइड तो अपसाइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अगर ब्रेक करेगा डाउन साइड तो फिर यहाँ पर डाउन साइड का भी मूव हमें देखने को मिल सकता है। तो चलिए इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क कर लेते हैं। तो सबसे पहले मार्क करेंगे यहाँ पर ये वाला है twenty two thousand four hundred twenty round level, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। और डाउन साइड से अगर हम बात, बात करें यहाँ पर तो डाउन साइड से हमारे पास जो इंपॉर्टेंट लेवल होगा वो होगा 340 राउंड लेवल। तो ये हमारे लिए क्या है, रेंज। अगर प्राइस यहाँ कहीं पर ओपन हो जाता है और 340 के नीचे अगर सस्टेन करने लग जाता है तब हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। और जो टारगेट हमें देखने को मिल सकता है तो चलिए मार्क कर लेते हैं यहाँ पर। देखिए फ्रेंड, रिस्क रहेगा डाउन साइड के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर कोई प्राइस एक्शन चेंज होता है, कोई प्राइस एक्शन यहाँ पर इस तरह से अगर चेंज होता है तब हम सिनेरियो यहाँ पर बेरिश का रख सकते हैं। अगर डायरेक्टली ब्रेक करेगा तो हो सकता है फिफ्टी एम ए और two hundred two fifty around level से यहाँ से सपोर्ट लेने की कोशिश करे और फिर से मूव करे, तो डाउन साइड लिए थोड़ा सा रिस्क रहेगा, ठीक है। तो अगर इसको ब्रेक करेगा तो फर्स्ट हर्डल जो हमारे लिए जो बनेगा वो हम लेकर चल सकते हैं इस लेवल के आसपास यहाँ पर 22,277। और अगर इसको ब्रेक कर देगा तो नेक्स्ट फिर हमारे पास जो लेवल होगा वो हम लेकर चलेंगे यहाँ पर इस लेवल के आसपास 22,230 अराउंड लेवल। तो ये कुछ लेवल्स हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। चलिए मार्क कर लेते हैं, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट और स्ट्रॉन्ग लेवल। और उसके बाद 22,225 के आसपास का लेवल। और अगर इसको भी ब्रेक कर देता है, अगर ट्रेंडी रहा, अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 22,170 अराउंड लेवल। तो ये कुछ लेवल्स होंगे, स्ट्रॉन्ग हर्डल्स होंगे, यानी कि टारगेट। तो ये टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है। अब हम बात करें अगर अपसाइड के लिए तो मार्केट अगर यहाँ कहीं पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद 400 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो यहाँ पर हमें अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है जो लेकर जा सकता है 500 राउंड नंबर, ये हमारा स्ट्रॉन्ग हर्डल होगा अपसाइड के लिए, यानी कि फर्स्ट टारगेट। अगर इसको ब्रेक करेगा तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर 550 राउंड लेवल, तो ये कुछ लेवल्स होंगे अपसाइड के लिए। चलिए मार्क कर लेते हैं, यहाँ पर ये ये हमारा टारगेट होगा 500 और उसके बाद 550 का लेवल। तो देखना ये होगा कि मार्केट ओपन कहाँ पर होता है, गैप अप ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है। देखिए फ्रेंड, अगर गैप अप ओपन होता है 500 आसपास तो हो सकता है यहाँ से थोड़ा सा मूवमेंट दिखाए डाउन साइड और उसके बाद सपोर्ट लेने की कोशिश करे और फिर से मूव करे। लेकिन अगर गैप डाउन ओपन होता है यहाँ कहीं पर 300 अराउंड लेवल यहाँ पर, तो 50 EMA और इस लेवल से क्या करेगा मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है और फिर से मूव कर सकता है। तो थोड़ा सा सिनेरियो यहाँ पर जो हमारा रहेगा वो क्या रहेगा, बुलिश का। लेकिन अगर यहाँ पर कहीं पर हमें जो है बेरिश का सिनेरियो दिखाई देगा, प्राइजेशन चेंज होगा, तभी हम डाउन साइड के लिए ट्रेड प्लान कर सकते हैं। और जैसे मैं आपको बार बार बता रही हूँ, डाउन साइड के लिए थोड़ा सा ट्रेड क्या रहेगा, रिस्की रहेगा। तो देखते हैं फिलहाल मंडे को मार्केट ओपन कहाँ पर होता है, गैप अप या गैप डाउन। तो ये था डिटेल एनालिसिस nifty 50 के लिए। अगर आपको nifty 50 और बैंक निफ्टी का एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए अब देख लेते हैं कुछ स्टॉक्स को। तो सबसे पहले हमारा जो स्टॉक है वो है रिलायंस। रिलायंस की बात करें तो देखिए यहाँ से काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखाने के बाद अभी यहाँ पर जो बन रहा है डबल टॉप का सिनेरियो दिखाई दे रहा है। तो अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से बिहेव करता है तो डाउन आ सकता है और जो लेवल होगा डाउन साइड वो होगा 2963 का। अगर इसको ब्रेक करेगा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 2952 का भी लेवल देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर यहाँ से सपोर्ट बनाता है और फिर से मूव करता है तो फर्स्ट टारगेट होगा थ्री थाउजेंड राउंड नंबर। अगर इसको ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 3020 का भी लेवल जो है आने वाले दिनों में मिल सकता है रिलायंस में। तो देखते हैं रिलायंस किस तरह से परफॉर्म करता है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स। अगर इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पर प्राइस बनाकर अभी ये मूव कर रहा है अप साइड, यहाँ पर देखिए, और ये जो ट्रेंड लाइन है ये क्या है, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन है सपोर्ट की। तो प्राइस अगर डाउन आता है और three thirty one hundred forty के आसपास अगर सपोर्ट बनाता है तो फिर से मूव कर सकता है अपसाइड। और हर्डल हमारे लिए क्या है, अपसाइड 3166 के आसपास का लेवल। ये एरिया हमारे लिए क्या काम करेगा, रेजिस्टेंस का। अगर इसको ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो नेक्स्ट टारगेट, टारगेट यहाँ पर 3200 का राउंड नंबर ये हमें देखने को मिल सकता है हिंदुस्तान यूनिलीवर में, सॉरी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में। लेकिन अगर यहाँ पर प्राइजेशन कुछ चेंज करता है, इस तरह से सिनेरियो दिखाता है, तब हम यहाँ पर डाउन साइड का मूवमेंट देख सकते हैं और जो लेकर जा सकता है 3100 राउंड नंबर, 3102 और 3 के आसपास का टारगेट डाउन साइड देखने को मिल सकता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास है भारती एयरटेल। अभी देखिए यहाँ पर इसके लिए क्या है, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस का लेवल है 1135 का। तो कल अगर ओपन होने के बाद 1135 के ऊपर अगर कैंडल क्लोज कर जाती है, सस्टेन कर जाता है, तो एक अच्छा खासा मूवमेंट अपसाइड देखने को मिल सकता है जो लेकर जा सकता है 1146 के आसपास। लेकिन अगर फिर से रिजेक्शन फेस करता है तो फिर से फॉल दिखा सकता है जो लेकर आ सकता है, ये छोटी सी रेंज रहेगी 1126 के आसपास। लेकिन अगर इसको भी ब्रेक करना स्टार्ट कर देता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 1117 का टारगेट डाउन साइड देखने को मिल सकता है भारती एयरटेल में। नेक्स्ट हमारे पास है बजाज फिनसर्व। यहाँ पर देखिए बजाज फिनसर्व में क्या है, यहाँ पर अपसाइड का मूवमेंट देने के बाद ये एक चैनल के अंदर मूव कर रहा है। तो कल अगर मूव करता है अपसाइड ब्रेक कर देता है तो एक लेवल होगा 1628 का टारगेट अपसाइड देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर ब्रेक कर देता है डाउन साइड तो फिर से यहाँ पर फॉल दिखा सकता है जो लेकर जा, जा सकता है 1593 और उसका नेक्स्ट यहाँ पर 1582 का लेवल डाउन साइड देखने को मिल सकता है बजाज फिनसर्व में। नेक्स्ट हमारे पास है H D F C bank. H D F C bank काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा रहा है और देखिए ये हमारे लिए क्या है, यहाँ पर ये रेजिस्टेंस है। फॉल दिखाने के बाद अभी काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा रहा है, तो कल अगर ओपन होने के बाद 1435 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो फर्स्ट हर्डल 1444 और उसका नेक्स्ट यहाँ पर 1450 अराउंड लेवल भी जो है अपसाइड देखने को मिल सकता है H D F C bank में। फिलहाल ये हमारे लिए क्या रहेगी रेंज, हो सकता है प्राइस डाउन आए, यहाँ कहीं से सपोर्ट लेने की कोशिश करे और फिर से मूव करे, लेकिन अगर यहाँ पर प्राइस चेंज करता है और 1426 के नीचे अगर सस्टेन करता है तो फिर से फॉल दिखा सकता है जो लेकर जा सकता है 1416 के आसपास। तो देखते हैं कल H D F C bank किस तरह से परफॉर्म करता है। तो ये थी स्टॉक्स। अगर आपको स्टॉक्स में ट्रेड करना है तो कल आप इन स्टॉक्स को देख सकते हो, जिसमें भी आपका रिस्क रिवॉर्ड बनता है आप उसमें ट्रेड प्लान कर सकते हो। देखिए फ्रेंड, जो भी स्टॉक्स बताती हूँ वो सिर्फ और सिर्फ learning पर्पज से है। अगर आप किसी भी स्टॉक में ट्रेड प्लान करते हैं तो आपको अपना लॉजिक भी देखना है। तो देखते हैं nifty 50 और बैंक निफ्टी किस तरह से कल जो है ओपन होते हैं, कहाँ पर ओपन होते हैं, किस तरह से बिहेव करते हैं, और जो भी नए लेवल्स होंगे वो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगी। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मेरा चैनल सिर्फ और सिर्फ learning पर्पज से है। सारी चीज़ें मैं आपको learning पर्पज से प्रोवाइड करती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for Watching.